अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोग को उर्दू की पाँचवीं जमात सबक छः पढ़ाने जा रही हूँ। सबक छः में बहुत ही प्यारी सी नज़म है, ईदी। सबक को पढ़ने से पहले हम कुछ अल्फाज के माना पढ़ लेंगे, जिसे हमें सबक पढ़ने और समझने में आसानी होगी। अल्फाज माना, अजाफ़ा बढ़ोतरी, शायान मुनासिब लायक, शान अंदाज खूबी, मज़ाफ़ा हाथ मिलाना, ध्यान तवज्जो देना। इस अल्फाज और माना को अच्छे से अपने नोटबुक पे नोट कर लेना और याद कर लेना। ईदी में अजाफ़ा हो जाए, कुछ फ़ीसद ज़्यादा हो जाए। ईदी किसे कहते हैं? ईदी ईद के दिन बड़े जो हमें खुशी से पैसा देते हैं उसे हम ईदी कहते हैं। तो ये बच्चे हैं जो कह रहे हैं कि ईदी में अजाफ़ा हो जाए, यानी कुछ ज़्यादा हो जाए, कुछ फ़ीसद हमें ज़्यादा मिल जाए। ए घर के बड़ों कुछ ध्यान तो दो, ख्वाहिश ये हमारी कान तो दो, इस ईदी को कुछ मान तो दो, ईदी शायान शान तो दो। बच्चे ये कह रहे हैं खुशी से कि ए घर के बड़ों कुछ हम पे तुम ध्यान दो, जो हमारी ख्वाहिश पूरी हो जाए। इस ईद के मौके पे कुछ हमें मान तो दो और हमारे कुछ मुनासिब, हमारे लायक, हमारे मुनासिब अंदाज से हमें ईदी ज़्यादा दो। गले मिले मुसाफ़ा हो जाए, ईदी में अजाफ़ा हो जाए। कह रहे हैं गले मिलते हैं ईद के दिन, हाथ मिलाते हैं, तो बच्चे कह रहे हैं कि गले मिले मुसाफ़ा हो जाए, ईदी में कुछ ज़्यादा हो जाए, इस बार ईदी में हमें कुछ ज़्यादा मिल जाए। तुम समझ के हमको अपना दो, कुछ जाके खरीदे इतना दो, हम कहते नहीं कितना दो, हो सके ज़्यादा जितना दो। बच्चे ये कह रहे हैं कि तुम अपना समझ के हमें ईदी दो, इतना दो कि हम कुछ खरीद सके, अपने ख्वाहिश को हम पूरा कर सकें। हम ये नहीं कहते हैं कि आप हमें कितना दो, जितना हो सके ज़्यादा मगर उतना हमें दो। कुछ अच्छा खासा हो जाए, ईदी में अजाफ़ा हो जाए, कुछ अच्छा खासा ज़्यादा मिल जाए इस ईदी में, इस बार हमें अजाफ़ा, ईदी में अजाफ़ा हो जाए।
अब इतनी नहीं है थी जितनी, इस साल तो कीमत है दुगुनी। बच्चे ये कह रहे हैं कि अब इतनी नहीं थी, नहीं है थी जितनी, जितना पिछले साल था उतना नहीं है, इस बार कीमत ज़्यादा बढ़ गई है, दुगुनी हो गई है। जो हम खाना चाहते हैं, जो हम खिलौना ख़रीदना चाहते हैं, वो इस बार दुगुनी कीमत पे मिलती है, इसलिए हमें ईदी में थोड़ी सी इज़ाफ़ा हो जाए। मिले हमको ईदी बस इतनी, हो ख्वाहिश पूरी बस इतनी। बच्चे ये कह रहे हैं कि हमें बस इतनी ही ज़्यादा ईदी दीजिए जिससे हमारी ख्वाहिश, हमारी खुशी पूरी हो जाए। हम पे आप इतना तवज्जो दीजिए, ध्यान दीजिए कि हमारी खुशी, हमारी ख्वाहिश इस ईदी से पूरी हो जाए। कुछ खिलौने हम खरीद लें, कुछ मनपसंद के कुछ मिठाई, कुछ चीज़ें खा लें। कुछ भर कर थोड़ा हो जाए, ईदी में इज़ाफ़ा हो जाए। कुछ थोड़ा बढ़ जाए और हमारे ईदी में इज़ाफ़ा हो जाए। ये नज़्म बहुत ही प्यारी सी नज़म था, नज़म है जिसको लिखा है शबनम कारवारी ने। इस नज़म में बच्चे के ख्वाहिश को इजहार किया गया है कि बच्चे ईद में क्या चाहते हैं, बच्चे ईद पे क्या चाहते हैं, ये बताया गया है कि बच्चे ईद पे कुछ नहीं, बस थोड़ा सा अपनी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए ईदी चाहते हैं। इस नज़म को अच्छे से याद कर लेना, इसके अल्फाज और माना को भी याद कर लेना। खुदा हाफिज़।